Hello hello friend, good morning, welcome to my new blog. I hope सब अच्छे, सब एकदम भले चंगे होंगे। तो कैसे हैं आप सब?
मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आज मैं लेकर आई हूँ हलवाई स्टाइल बेहतरीन सब्ज़ी, बिना प्याज, लहसुन और अदरक के भी, और कुछ भी ज़्यादा कोई मसाले में नहीं ऐड करूँगी। तो मैंने आलू ले लिया है, उसको बारीक इस तरह से कट कर लिया है। थोड़ी देर धनिया पत्ती ले लिया और दो टमाटर इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे धो करके, रफली मतलब रफली चॉप कर लेंगे इस तरह से। बड़े वाले कद्दूकस से मैंने कद्दूकस कर लिया है। और इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और उसमें काट देंगे ग्रीन चिली और फटाफट से एक चढ़ कढ़ाई चढ़ा देंगे, क्योंकि अभी मैं आलूओं को फ्राई करना है। तो मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है थोड़ा सा और इसको गर्म होने देंगे। गर्म होने से ही इसमें हम डाल देंगे आलू धुल करके। तो आलू जो धुलेंगे उसको थोड़ा सा सुखा लेंगे, पानी नहीं होना चाहिए, तो इस तरह से फ्राई कर लेंगे कम ऑयल में भी। और इस तरह से देखिए हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं। मुझे कम से कम तेल में खाना बनाना पड़ता है, क्योंकि कोशिश यही करती हूँ कि किसी को नुकसान ना पहुँचे, क्योंकि मेरे हस्बैंड को तो रिफाइंड बिल्कुल भी बंद है। और जो बचा हुआ ऑयल था उसी में मैं तड़का लगा देती हूँ, सब्ज़ी को छौंक लगा देती हूँ। तो मैंने दो तेज़ पत्ते डाल दिए हैं और एक टुकड़ा मैंने हींग का यूज़ किया है। उस साइड मतलब काफ़ी दिन पहले, अभी दो तीन हफ्ते पहले मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो रहा था, तो मैंने हींग यूज़ की थी, तब से मुझे बहुत आराम मिला है सभी को। और उसमें डाल देंगे टमाटर, हल्दी डाल करके, और ग्रीन चिली जो कद्दूकस करके रख रख रखी थी। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला जो कि मैंने घर में पीस रखा है, थोड़ा सा पानी डाल करके इसको हम थोड़ी देर कुक करेंगे सिम आँच पे एक से डेढ़ मिनट। और जैसे ही कुक हो जाती है वैसे इसमें सूजी डाल देंगे। सूजी डालने से सब्ज़ी गाढ़ी भी हो जाती है और साथ में उसका टेस्ट भी बहुत इन्हेंस होता है। और डाल देंगे फ्यूज़न मटर। तो ये ज़्यादा मटर नहीं, आधी कटोरी मटर मैंने डाली थी, क्योंकि बच्चों को मटर नहीं पसंद है और हमें और हस्बैंड को तो हस्बैंड को बहुत पसंद है, उनकी फेवरेट है। तो बिना मटर के वैसे भी सीज़न में तो क्या बिना सीज़न के भी मटर बनती रहती है। तो ये मटर इतनी अच्छी नहीं होती, नुकसान भी करती क्योंकि स्टोर की जाती है ये। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से मटर गल चुकी है। और इसमें थोड़ा सा मैंने काली मिर्च जीरा का पेस्ट मतलब वो डाला है पीस करके तुरंत, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसमें डाल देंगे फ्राइड आलू जो मैंने फ्राई करके डाला रख रखा था। तो इसको अच्छे से चला देंगे और इसको भी एक डेढ़ मिनट सी आँच पे अच्छे से मसाले के साथ कुक करेंगे, ताकि इसका फ्लेवर जो मसाले का है वो इसमें आलूओं में भी आ जाए और इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो इसको थोड़ी देर पकाने के बाद फिर इसमें हमने डाल दी ग्रेवी के हिसाब से पानी। पानी हम ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि मुझे राइस के साथ थोड़ी ना बन देना है, मुझे पूड़ी और कचौड़ी के साथ ही खाना है, सबको देना है। तो इस तरह से मैं थोड़ा सा अपने हिसाब से रख सकते हैं आप भी, लेकिन हमें कम ही रखना है आज, क्योंकि ज़्यादा उठेगा नहीं, फिर पानी डालने से सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाता है। अब इसको हम ढक करके थोड़ी देर और पकाएंगे, जब तक कि ये थोड़ा सा और आलू मतलब थोड़ा सा रसे के साथ पक जाएंगे तो बहुत अच्छे से टेस्ट आ जाता है। तो ये देख सकते हैं एक से दो उबाल आते ही हम गैस को बंद कर देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया क्योंकि अभी मुझे कुक करना था थोड़ी, जब तक वो सब्ज़ी बन नहीं तब तक मैं इधर थोड़ा सा आटा ले लिया है, मैदा ले लिया है और डाल दिया है एक कटोरी सूजी। सूजी डाल करके फिर आटे में हींग से पानी से मैं मलूँगी। तो इधर देख सकते हैं सब्ज़ी में उबाल आ चुका था। इसको ढक करके रख देंगे और आटे को देख लेंगे। तो आटे में मैंने तीन चीज़ें मिलाई हैं, मैदा, आटा और सूजी। और इसमें थोड़ा सा मैंने डाल दिया है पिट्ठी मतलब उड़द दाल की पिसी हुई दाल। और इसमें हींग का पानी डाल करके हम इसको मलेंगे। तो इसमें मैं ज़्यादा ऑयल वगैरह नहीं यूज़ करूँगी। तो एक तरफ़ मैंने सब्ज़ी भी देखिए भगोने में पलट करके धनिया गार्निश करके रख दी है। तो अब आटा मल लेते हैं। आटा मल करके फिर फटाफट से इसको रेस्ट पे रखेंगे। जब तक हमारा घी गर्म होगा, तेल गर्म होगा, तब तक ये आटा भी सेट हो जाएगा। तो आटा हम सादे पानी से नहीं, हींग के पानी से मलेंगे। आप इसमें सौंफ इस टाइम पे थोड़ा दरदरा करके, या आप इसमें अजवाइन आपको पसंद है तो डाल सकती हैं, कलौंजी डाल सकती हैं, इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा है। तो आप खड़ा जीरा भी अच्छे से मसल करके हाथ से डाल सकती हैं, इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बहुत सारे हलवाई ये सब चीज़ें यूज़ करते हैं, लेकिन हम सादी बनाएँगे, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जो चीज़ सिंपल बनती है उसका टेस्ट ही अलग होता है, सोंधा सोंधा सा। तो हींग का पानी डाल करके मैंने आटा मला है तो उसकी पूड़ियाँ बहुत अच्छी बनती, बिल्कुल खस्ता कचौड़ी की तरह, क्योंकि सूजी है तो सूजी से करारी बनती हैं पूड़ियाँ। तो इसमें देखिए हमने सबसे पहले पूड़ियाँ उतार ली हैं। सबसे पहले ये देखिए बातों ही बातों में हमारी थाली तैयार हो गई है। अंशी जा रही है भोग लगाने के लिए और रायता भी साथ में बनाया है। तो कैसी लगी आपको आज की सब्जी और पूड़ी की ये रेसिपी? प्लीज़ ट्राई करिएगा, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे वीडियो मेरा ये रेसिपी पसंद आई हो तो like share subscribe. Bye bye.